श्रुति का मायका रायबरेली में था और ससुराल दिल्ली में। तभी तो वह एक साल से पहले वहां जाने का नाम भी नहीं लेती थी। इसीलिए उसे मायका दूर होने की तकलीफ का एहसास था। वह यही सोचती थी कि जो भी उसकी देवरानी बनकर आए उसका मायका पड़ोस में हो। जब उसके देवर अर्पित ने अपनी मां कुसुम को बताया कि वह पड़ोस की लड़की तपस्या से प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है, तो कुसुम गुस्से में बोली,
कहीं और लड़की नहीं मिली क्या तुम्हें? बताओ जी, हमारे पड़ोस की लड़की हमारे घर में बहू बनकर आएगी तो लोग क्या कहेंगे?
माँ, आप कुछ भी कहो, शादी तो मैं तप्पू से ही करूंगा।
ऐं तप्पू? अब तप्पू हो या टम्पू, इतनी नजदीक की लड़की मेरे घर की बहू बनकर नहीं आएगी।
माँ बेटे की बात बिगड़ते देख श्रुति कुसुम के पास आई और बोली, माँ जी क्यों नाराज होती हो? ये भी तो अच्छा है ना कि देवर जी ने आपको सब कुछ सच बता दिया। अगर बिना बताए शादी करके ले आते तो? और हमारी पूजा दीदी की ससुराल भी तो पास में ही है।
हाँ बहू, ये बात भी सही है, मगर
अब ये मगर वगर छोड़ो और चलो अपनी छोटी बहू तप्पू का हाथ मांगने। कुसुम और श्रुति अर्पित के साथ तपस्या के घर गए और शादी की बात पक्की कराए। कुछ समय बाद उनकी शादी भी हो गई। कुछ दिनों बाद, माँ जी आपने तपस्या को देखा है क्या? मैंने सारे घर में ढूंढ लिया, वह कहीं नहीं मिली।
कहीं नहीं मिली? क्या मतलब? होगी यहीं कहीं, क्या पता छत पर गई हो।
नहीं, वहां भी नहीं है।
कहाँ गई होगी? उससे फोन करके पूछो ना कि कहाँ है।
श्रुति ने तपस्या को फोन मिलाया तो फोन उसकी माँ ने उठाया। तपस्या की माँ ने कहा, हाँ हाँ तप्पू यही है। अरे वो मैंने इडली सांभर बनाए थे तो इसे भी खाने के लिए बुला लिया। इसे बहुत पसंद है ना, इसलिए। तुम चिंता ना करो, शाम तक आ जाएगी। ये कहकर उसकी माँ ने फोन काट दिया। कुसुम ने पूछा,
क्या हुआ बहू, क्या कहा उन्होंने?
तपस्या अपने मायके में है, घर में इतना काम था और वह बिना बताए चली गई। मुझे नहीं तो आपको तो बताकर जाना चाहिए था ना। मायका पास में है तो उसका मतलब ये तो नहीं कि ऐसे ही मुंह उठाकर चले जाओ।
चली गई तो क्या हो गया, उसका मायका पास है इसलिए चली गई, वरना दूर कौन जाता है। अब खुद को ही देख लो, कितना समय गुजर गया है तुम्हें मायके गए हुए।
आज पहली बार उसकी सास ने उसे उसके मायके के लिए कुछ कहा था, जिससे श्रुति का दिल बहुत दुखी हुआ। मगर क्या करती, चुपचाप जाकर अपने काम में लग गई।
तपस्या अपने घर घड़ी में समय देख रही थी। उसकी माँ ने पूछा, तप्पू, कब से देख रही हूं कि तुम घड़ी की तरफ देखे जा रही हो, क्या बात है?
बात बात तो कुछ नहीं है माँ, बस इसलिए घड़ी देख रही हूँ कि आठ बजे दीदी खाना पीना बर्तन किचन सब समेट लेती हैं। आठ बजे के बाद ही वापस जाऊंगी, वरना घर जाकर मुझे काम करना पड़ेगा।
जब तुझे ठीक लगे चली जाना। तपस्या आठ बजे के बाद घर आ गई। तब तक सब काम निपट चुका था। वह कुसुम के कमरे में गई और रुआंसा चेहरा बनाते हुए बोली,
मुझे माफ कर देना माँ जी, जो मैं आपसे पूछ कर नहीं गई। दरअसल ना मम्मी का अचानक से फोन आ गया था, इसीलिए जाना पड़ा। और फिर मेरा मायका तो इतने पास में है, बता कर ही क्या जाती। ये लो, मेरी मम्मी ने आपके लिए ये इडली सांभर भेजे हैं। मैंने क्या कुछ कहा तुमसे बहू? तुम्हारा जब मन करे जब चली जाया करो बहू, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। भला मेरे लिए ये सब भेजने की क्या जरूरत थी।
फिर क्या था, उसके बाद तो तपस्या का जब भी मन करता वह मायके पहुंच जाती, क्योंकि उसे सास से इजाजत मिल चुकी थी। दो दिन बाद,
मम्मी जी मैं अपने घर जा रही हूँ। लेकिन सुबह सुबह क्यों बहू? मम्मी जी लाइट नहीं है, सारी रात गर्मी के मारे सो नहीं पाई। वहां जाकर मजे से एसी में सोऊंगी, शाम तक आ जाऊंगी। ठीक है, चली जाओ।
उसके जाते ही श्रुति बोली, माँ जी ये क्या बात हुई, सोए तो रात भर हम भी नहीं थे और जब से उठी हूँ काम में लगी हूँ। वो तो मायके में सोने चली गई, मगर हम कहाँ जाएं?
राय बरेली चली जाओ, क्योंकि तुम्हारा मायका तो वहीं है बहू।
कुसुम ने जैसे श्रुति के जख्मों पर नमक छिड़क दिया हो। वह गुस्से से तिलमिला उठी। वह सोचने लगी कि उसकी देवरानी का मायके जाना कैसे छूटे। उसे तुरंत याद आया कि उसकी ननद पूजा का ससुराल भी तो पास में ही है, क्यों ना उन्हीं से बात करे। श्रुति ने पूजा को सारी बात बताई। दीदी, माँ जी का उसे यूं जल्दी जल्दी मायके भेजना ठीक नहीं है। मैं सारे काम छोड़कर रोज मायके चली जाती है और मैं कुछ कहती हूँ तो मुझे भी मायके का ताना देती हैं। भाभी आप चिंता मत करो, मैं कल आती हूँ। अगले दिन तपस्या बोली,
मम्मी जी आपके लिए कल मेरी मम्मी ने पेड़े भेजे थे, रात में आप सो गई थी इसलिए दे नहीं पाई। लाओ दो बहू, तुम्हारी मम्मी मेरा कितना ख्याल रखती हैं। एक राय बरेली वालों ने तो आज तक एक टॉफी भी नहीं दी। हाँ,
मम्मी जी, मैं घर जा रही हूँ, सिर में बहुत तेज दर्द है, भाभी से थोड़ा मसाज करा लूंगी तो आराम मिल जाएगा।
अरे नहीं बहू, आज तो पूजा आ रही है। उसने कहा है कि उसका सबसे मिलने का बहुत मन है।
तपस्या मन मारकर रुक गई। उसे पता था कि आज घर में बहुत काम फैलने वाला है। पूजा दीदी काफी दिनों बाद आती हैं, इसीलिए उनकी खातिरदारी अच्छे से होती है। एक बजे के करीब पूजा आ गई। सब उससे मिलकर बहुत खुश हुए। दीदी, इतने दिनों बाद आई हो, मैंने आपका मनपसंद खाना बनाया है।
हाँ पूजा, इस बार तो तू पूरे साल भर में आई है। अपने भैया को साथ लेकर एक दो अपनी मनपसंद की साड़ी और कुर्ती खरीद ला।
दीदी, मैंने भी आपके लिए चांदी की पायल लाकर रखी है। तपस्या देख रही थी कि सब लोग पूजा की आवभगत में जी जान से लगे हुए हैं। खाना खाने के बाद सब लोग आपस में लड़ रहे थे कि पूजा आज हमारे पास सोएगी ताकि रात में वो लोग घंटों बतिया सकें। पूजा के साथ इतना प्यार देखकर तपस्या सोचने लगी कि कितनी किस्मत वाली है पूजा दी, जो सब उनसे इतना प्यार करते हैं। और एक हमारी भाभी है, हमारे जाते ही अपने कमरों के दरवाजे बंद कर लेती है। खाना खाने के बाद सब लोग एक साथ बैठे थे। तपस्या बोली, दीदी, आपकी ससुराल इतनी नजदीक है, आप फिर भी कितने लंबे समय बाद आई हो, घर में रौनक हो गई।
भाभी, अच्छा तो है कि मैं काफी समय बाद आई, तभी तो मुझे इन लोगों का प्यार मिल रहा है। अगर मैं यहाँ रोज रोज आती रही तो आप सब लोग मुझसे चिढ़ने लगोगे। और अपना आत्मसम्मान भी तो है। रोज मायके में पड़े रहने से इज्जत नहीं होती। बेटियां माँ को अच्छी लगती हैं, लेकिन रोज मायके में रहने से माँ भी परेशान हो जाती हैं।
तपस्या अपने बारे में सोचने लगी। क्या मेरे घर वाले भी मेरे जाने से परेशान हो जाते होंगे? ये बातें उसके दिमाग में घर कर गईं। दो दिन बाद वह फिर से मायके गई और उसने अपनी माँ को अपनी भाभी से कहते सुना, ये तप्पू को भी कुछ काम धाम नहीं है, रोज चली आती है, इसके ससुराल वाले भी इसे मना नहीं करते। मम्मी जी, आप उनसे बोलो कि समय पर आया करें, ये रोज रोज उनका हमारे यहाँ पड़े रहना मुझे अच्छा नहीं लगता, नहीं तो किसी दिन मैं ही उनके यहाँ आने के लिए मना कर दूंगी। हाँ। तपस्या जो खुद को अपने मायके की रानी समझती थी, उसका भ्रम टूट गया और वह घर के बाहर से ही वापस लौट आई। क्या हुआ तप्पू, आज बहुत जल्दी वापस आ गई?
हाँ दीदी, वापस आने में मुझे बहुत समय लग गया। अब मैं हमेशा के लिए वापस आ गई हूँ। बस अब किसी मौके पर ही मायके जाया करूंगी। श्रुति ने पूजा की मदद से तपस्या को यह एहसास करा दिया कि पड़ोस में मायका बेशक हो, लेकिन रोज रोज मायके जाने से इज्जत नहीं होती। अगर ये बात समझ आ जाए तो बेटियां बेवजह जल्दी जल्दी मायके ना जाएं और उनका प्यार और सम्मान बना रहे। स्मिता बहुत ही अकड़ू और खड़ूस टीचर थी। अभी कुछ दिनों पहले उसका तबादला गांव के एक स्कूल में हुआ। स्कूल में आते ही उसका पारा चढ़ गया। वह बोली,
छी, कितना गंदा स्कूल है और यहाँ के बच्चे, ओ my God, discipline नाम की तो कोई चीज ही नहीं है। चेहरे से ही गरीबी झलकती है, पुअर कहीं के। हाँ।
भाई सब चुप हो जाओ, नई मैडम आई हैं।
आज स्कूल में मेरा पहला दिन है। आज से मैं तुम्हारी नई क्लास टीचर हूँ, समझे बच्चों?
Good morning madam.
Good morning. ए लड़की, इधर आओ, ये कुर्सी साफ करो। कल से जब मैं क्लास में आऊं तो मेरी कुर्सी और ब्लैक बोर्ड साफ हो जाना चाहिए।
शालू, लगता है मैडम जी तो बहुत गुस्से वाली है। मेघा मैडम जी तो इस तरह कभी नहीं बोलती थी। छिपकली सी मैडम है और एटीट्यूड तो देखो। चुप कर, अगर मैडम ने सुन लिया तो?
ये क्या खुसर पुसर हो रही है तुम दोनों में? चलो खड़ी हो जाओ।
कुछ नहीं मैडम जी, वो मैं मैं शालू से।
शालू का तो मैं आलू बना दूंगी। चलो दोनों इधर आ जाओ। तुमने फुल यूनिफॉर्म क्यों नहीं पहनी?
मैडम जी, मेरे पुराने जूते फट गए। मेरी मम्मी के पास अभी नए जूतों के लिए पैसे नहीं हैं।
अगर कल जूते पहनकर नहीं आई ना तो स्कूल आने की जरूरत नहीं है। अब तुम्हारी जूते ना पहनने की सजा यह है कि तुम धूप में नंगे पांव पूरा ग्राउंड साफ करोगी। और शालू, तुम्हारे बाल खुले क्यों हैं?
मैडम जी, आज सुबह बाल गीले थे इसलिए बांधे नहीं।
स्मिता ने अपने पर्स से कैंची निकाली और उसके बाल काट दिए। अनिका ने नंगे पांव पूरा ग्राउंड साफ किया, जिससे धूप से उसके पैर में छाले पड़ गए। अगले दिन स्मिता ने कहा,
बच्चों, आज सब बच्चे मुझसे अपना अपना लंच चेक कराएंगे। मैं भी तो देखूं कि सबसे बढ़िया खाना आज कौन लाया है। जिस बच्चे का सबसे बढ़िया खाना होगा उसे मैं एग्जाम में बहुत अच्छे नंबर दूंगी। हाँ।
मैडम जी, मैं आलू के पराठे लाई हूँ। मैं छोले चावल।
अरे वाह, चलो अपने लंच मेरे पास रख दो और वहां बैठकर पढ़ाई करो। तब तक मैं खा कर बताती हूँ कि किसका लंच कैसा बना है।
बच्चे भूखे रह गए और उनकी मैडम लंच चट कर गई।
अनिका, तुमने अपना लंच नहीं दिया, तुम क्या लाई हो?
मैडम जी, आज मैं लंच नहीं लाई। घर का राशन खत्म हो चुका था। अगर मम्मी राशन लाती तो फिर मैं जूते कैसे पहनती?
ठीक है, चलो बैठो।
कल से थोड़ा स्पाइसी खाना लाना अगर अच्छे नंबर चाहिए तो।
अब बच्चों को लगने लगा कि जितना अच्छा खाना लेकर जाएंगे मैडम उतने ही अच्छे नंबर देंगी। इसलिए बच्चों का दिमाग पढ़ाई से हटकर खाने में लग गया। वो बढ़िया से बढ़िया खाना स्कूल में लाने की कोशिश करते, लेकिन अनिका स्कूल में खाना नहीं लाती थी। क्लास में अगले दिन स्मिता ने पूछा,
ये सारी क्लास मुझे ऐसे घूर कर क्यों देख रही है? अच्छा, खाना देख रहे हो। मेरी मजबूरी है कि मुझे तुम लोगों का खाना खाकर चेक करना पड़ता है। अगर तुम लोग खराब खाना खाकर बीमार पड़ गए तो? अगर तुम लोग बीमार हुए तो पढ़ाई का नुकसान होगा और फिर तुम फेल हो जाओगे। और सुनो, स्कूल की बातें अगर किसी ने अपने घर पर बताई ना तो उन्हें फेल कर दूंगी, समझे?
वह मन ही मन मुस्कुराते हुए बोली,
बढ़िया बेवकूफ बना रही हूं बच्चों का। <laughs> बच्चों, टेस्ट हो गया हो तो कॉपी मुझे दे दो। नालायक बच्चों, किसी ने कुछ नहीं किया। ये अनिका भी तो इसी क्लास में पढ़ती है, इसने सारा टेस्ट किया है। आज तुम्हारी खैर नहीं। चलो सब मुर्गा बनो।
स्मिता ने डंडा उठाया और बच्चों को मारने लगी।
मैडम जी, हमें मत मारो, अब हम कभी नहीं हंसेंगे।
तुम लोगों की आज की पनिशमेंट ये है कि सारे बच्चे स्कूल का संडास और क्लासरूम साफ करेंगे।
मैडम जी, मेरा टेस्ट तो अच्छा गया है, क्या मैं भी?
अच्छा हुआ तो क्या हुआ, जानती हूं कहीं से नकल की होगी। चलो तुम भी जाओ इनके साथ।
स्मिता का अत्याचार बढ़ता जा रहा था। डर की वजह से बच्चे ये बातें अपने घर भी नहीं बता पाते थे, क्योंकि स्मिता ने उन्हें फेल करने की धमकी जो दी हुई थी। स्मिता सब बच्चों का खाना खा जाती थी। दो दिन बाद स्कूल में teachers students fancy dress competition था। उसने सोचा,
क्या नई ड्रेस खरीदूं? क्यों ना क्लास के बच्चों से ही कुछ जुगाड़ किया जाए। अच्छा अ, बच्चों, ये बताओ किसकी मम्मी के पास सबसे अच्छी ड्रेस है? क्योंकि मैं चाहती हूँ जिसकी मम्मी की ड्रेस सबसे अच्छी होगी उसी लड़की को स्कूल के प्रोग्राम के लिए तैयार किया जाएगा।
अनिका ने अपनी मैडम को सबक सिखाने की योजना बनाई और बोली,
सब बच्चों मेरी बात सुनो, आखिर हम मैडम की सारी बातें क्यों माने? हम लोग भूखे रह जाते हैं और वो नंबर बढ़ाने के चक्कर में हमारा सारा खाना चट कर जाती हैं। हमें कितना मारती हैं, न घर बताने देती हैं और न प्रिंसिपल को। सही कह रही हो अनिका, लेकिन हम क्या करें? कल फंक्शन है, मैडम ने कल भी खाना मंगाया है। जो भी बच्चा खाना लाए उसमें थोड़ा-थोड़ा जमाल घोटा मिलाकर लाना।
मेरे पास है, ये लो, सब डाल लेना। और ये खुजली की दवाई है, जो भी ड्रेस लाएगा ना इसे उसमें लगा देना, ताकि जब मैडम ड्रेस पहनकर देखें उन्हें खुजली हो जाए। उसके बाद ना तो वो किसी का खाना खाएंगी और ना किसी की ड्रेस पहनेंगी।
अगले दिन सभी टीचर्स और स्टूडेंट्स तैयार होकर मंच पर पहुंच चुके थे। स्मिता बच्चों से बोली,
बड़ी देर कर दी, जल्दी से ड्रेस दिखाओ ताकि मैं तुम लोगों के लिए सिलेक्ट कर सकूं।
मैडम जी आप तैयार हो जाइए, हम लोग तो खुद भी तैयार हो जाएंगी। आपका जीतना ज़रूरी है, आप हमारी क्लास टीचर हैं।
हम्म, जानती हूँ, अभी एक घंटा है, तैयार हो जाती हूँ।
मैडम जी पहले लंच चेक कर लीजिए, एक बार प्रोग्राम शुरू हो गया तो काफ़ी समय लग जाएगा।
लगता है बच्चे बहुत समझदार हो गए हैं। फटाफट लंच बॉक्स दो।
स्मिता ने खाना खाया और तैयार होकर जैसे ही स्टेज पर पहुंची, उसके पेट में गुड़गुड़ और शरीर में खुजली होने लगी।
अरे अरे, ये मेरे पेट में इतनी गुड़गुड़ क्यों हो रही है? और उफ, ये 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 खुजली।
उसके बाद वह कभी तो स्टेज पर जाती, फिर वापस वॉशरूम की तरफ दौड़ती। पूरा स्टाफ उसे देखकर हंसने लगा। क्या हुआ स्मिता?
मैम, पता नहीं आज पेट बहुत खराब है और ये खुजली। आती हूँ मैम, रुका नहीं जा रहा।
कुछ गलत तो नहीं खा लिया था आज?
नहीं, कुछ गलत नहीं खाया। बच्चों के लंच का खाना तो बहुत बढ़िया था, बस वही खाया था। उफ, ये खुजली, लगता है इस ड्रेस में ही कुछ गड़बड़ है।
ये ड्रेस कहाँ से ली?
मुझसे गलती हो गई जो मैंने शालू की मम्मी की ड्रेस पहनी। इसे जल्दी से उतार देती हूँ। आह, पहले वॉशरूम जाती हूँ।
सारा स्टाफ चौंक गया कि स्मिता ने बच्चों का लंच खाया और एक बच्चे की मम्मी की ड्रेस पहनी है। प्रिंसिपल ने उसकी क्लास के बच्चों को बुलाया तो अनिका ने प्रिंसिपल को सारी सच्चाई बता दी। स्मिता वॉशरूम से आई तो प्रिंसिपल ने कहा, सही सजा दी बच्चों ने तुम्हें। तुमने इन मासूम बच्चों के साथ इतने अत्याचार किए, उसके सामने ये सजा बहुत कम है। वो तो शुक्र है अनिका का जो सच्चाई सबके सामने ला दी, वरना तुम तो बच्चों के साथ हमेशा अत्याचार करती रहती। मैं तुम्हें सस्पेंड करती हूं, निकल जाओ यहां से।
नहीं नहीं, ऐसा मत करो मैम, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मुझे ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने इन बच्चों को बहुत सताया है।
मैंने इन पर बहुत अत्याचार किए हैं, लेकिन अगर आपने मुझे सस्पेंड कर दिया तो मेरे बच्चों और मेरे परिवार का क्या होगा? बच्चों, मुझे माफ़ कर दो, मैं पूरे स्कूल के सामने माफ़ी मांगती हूँ। ऐसा अब कभी नहीं होगा, लेकिन मुझे सस्पेंड मत करना प्लीज़।
जानती हो स्मिता, ये सब वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है जो तुम्हारे खिलाफ सबूत रहेगा। अगर तुमने ऐसा कभी दोबारा किया तो ये वीडियो सीधे पुलिस में जाएगी।
मेरी तौबा, मेरे बाप की तौबा, अब मैं बहुत अच्छी टीचर बनकर दिखाऊंगी।
और उसके बाद स्मिता एक अच्छी टीचर बनकर बच्चों को प्यार से पढ़ाने लगी।